दोस्तों, मैं Durgesh jaiswal, मेरे यूट्यूब चैनल e learning with Durgesh में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कल हम लोगों ने कोण के प्रकार को पढ़ा था। दोस्तों, आज जो हम लोग पढ़ेंगे वह पढ़ेंगे आसन्न कोण, रैखिक युग्म और शीर्षाभिमुख कोण। तो दोस्तों देखते हैं हम लोग पहला टॉपिक आसन्न कोण। आसन्न कोण दोस्तों, जब किसी एक आधार पर अथवा एक उभयनिष्ठ भुजा पर दो कोण बने होते हैं, दो दो से अधिक कोण बने होते हैं, तो उन्हें हम आसन्न कोण कहते हैं। दोस्तों जैसे इसमें देखेंगे हम, जो ए ओ है, यह भुजा जो है, ये उभयनिष्ठ भुजा आपकी है ए ओ। ए ओ इसकी उभयनिष्ठ भुजा है। इस पे जो बना कोण है, इस पे कौन कौन से कोण बने हैं, कोण ए ओ बी तथा कोण बी ओ सी, कोण बी ओ सी। जब किसी एक उभयनिष्ठ भुजा पर दो कोण बने हों उसे हम कहते हैं आसन्न कोण। अथवा दोस्तों किसी भी दो कोण का एक शीर्ष हो, देखिए शीर्ष क्या है, ओ। अब जैसे कोण ए ओ बी तथा कोण बी ओ सी का जो शीर्ष है वह है आपका ओ। इस प्रकार दोस्तों हम कह सकते हैं जब किसी भी दो कोणों का शीर्ष एक अथवा एक उभयनिष्ठ भुजा हो तो इस प्रकार के कोण को हम कहते हैं आसन्न कोण। अगला देखते हैं दोस्तों रैखिक युग्म। दोस्तों रैखिक युग्म क्या होता है, जब किन्हीं दो आसन्न कोणों का योग, जब किन्हीं दो आसन्न कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है तब उसे हम रैखिक युग्म कहते हैं। दोस्तों जैसे ये है आपका, ये हो गया ए ओ बी और सी। दोस्तों इन दोनों का अर्थात कोण ए ओ बी धन कोण B O C, B O C बराबर एक सौ अस्सी अंश हो, तो इस प्रकार के कोण को हम कहते हैं रैखिक युग्म। मतलब कि नहीं दो आसन्न कोणों का योग जब एक सौ अस्सी अंश होता है तब उन्हें हम कहते हैं रैखिक युग्म। दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन हम आपको भी अगले वीडियो में हम आपको प्रैक्टिस करा के दिखाएंगे कि कैसे क्वेश्चन इसके आते हैं, हमें कैसे करना होता है। दोस्तों जो इसके क्वेश्चन बनते हैं वो ध्यान देने योग्य है कि किसी भी रैखिक युग्म में, मतलब किसी भी रेखा, जैसे कोई मान लीजिए यह रेखा है आपकी, इस पर कोई बना कोण है, इस पर दो कोण बना है आपका, ये हो गया ओ, ये हो गया एम एन ओ। तो दोस्तों इन जो दोनों कोण है, मतलब किसी रैखिक युग्म के बाईं तरफ या दाईं तरफ जो भी कोण बनते हैं उनका जो कुल योग होता है वह सदैव एक सौ अस्सी अंश होता है। ऐसे कोण को हम रैखिक युग्म कहते हैं। दोस्तों इसको निकालने के लिए भी देखिए, जैसे इसे प्रश्न जो बनते हैं वह इस तरह से बनते हैं।
ये हो गया, लाइन थोड़ी टेढ़ी हो जा रही है, ये हो गई रेखा, इस पे कोई कोण बना दिया गया, ये हो गया ए ओ बी सी। मान लीजिए इस कोण का मान आपका पैंतालीस अंश है, इसका मान यक्स है। दोस्तों पूछ दिया यक्स की वैल्यू क्या होगी। दोस्तों दे दिया क्या, यदि कोण ए ओ बी बराबर पैंतालीस अंश हो तथा कोण बी ओ सी बराबर यक्स डिग्री हो तो यक्स का मान क्या होगा। दोस्तों इसका सिंपल सा तरीका है, हम लोग जानते हैं किसी भी रैखिक युग्म में बने कोणों का योग जो होता है वह सदैव एक सौ अस्सी अंश होता है। हमें क्या करना है, इसको हम लिखेंगे कोण ए ओ बी, कोण ए ओ बी प्लस कोण बी ओ सी बराबर एक सौ अस्सी अंश। दोस्तों अब क्या दिया है, कोण ए ओ बी का मान कितना दिया है, पैंतालीस अंश, यहाँ लिख देंगे पैंतालीस अंश प्लस यक्स अंश बराबर एक सौ अस्सी अंश। पैंतालीस इधर प्लस है, उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो यक्स अंश बराबर एक सौ अस्सी अंश माइनस पैंतालीस अंश, फिर यक्स अंश बराबर एक सौ पैंतीस डिग्री। तो दोस्तों हम देखते हैं जो यक्स की वैल्यू है वो आपकी आ जाती है एक सौ पैंतीस डिग्री। दोस्तों यह तो लगाने का मेथड था, लेकिन हमें परीक्षा में इतना क्वेश्चन लगाने के लिए हमारे पास पर्याप्त समय तो नहीं बचेगा। इसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, इन दोनों जब रैखिक युग्म पे बना कोणों का योग दोनों को मिलाकर कितना बना है आपका एक सौ अस्सी अंश है, यह पैंतालीस अंश है। तो हम करेंगे क्या, एक सौ अस्सी में से पैंतालीस घटा देंगे, आपका क्या निकल जाएगा, यक्स का वैल्यू। क्यों? क्योंकि इन दोनों का जो योग होगा वो सदैव एक सौ अस्सी अंश होगा। इसलिए रैखिक युग्म को दिए गए कोण में से हम क्या करेंगे, एक सौ अस्सी में से पैंतालीस घटा देंगे, हमें प्राप्त हो जाएगा एक सौ पैंतीस अंश। इस प्रकार दोस्तों हम देखते हैं कि जो रैखिक युग्म है वह हमें क्या होता है, अगला जो कोण होता है यक्स, उसकी वैल्यू निकल जाती है। दोस्तों इसमें एक और कोण प्रश्न पूछे जा सकते हैं, वो देख लीजिए। जैसे दे दिया दोस्तों यहाँ पे कोण ये दे दिया ए बी सी डी, ये मान लीजिए दे दिया आपका पैंसठ अंश, ये दे दिया आपका पैंतालीस अंश और ये दे दिया एक्स। दोस्तों अगर इस तरह का क्वेश्चन निकालना हुआ फिर ये क्या हो गया आपका रैखिक युग्म, रैखिक थोड़ा सा टेढ़ा हो गया है, दोस्तों हमें देखते हैं, ये हो गया आपका पैंसठ डिग्री सिक्सटी फाइव, ये आपका पैंतालीस डिग्री, ये आपका एक डिग्री। एक्स का मान निकालना है दोस्तों। हम जानते हैं जो रैखिक युग्म होता है, रैखिक युग्म में बने कोणों का जो योग होता है वह एक सौ अस्सी अंश होता है। दोस्तों इन तीनों का योग एक सौ अस्सी अंश होना चाहिए। दोस्तों हम लगाएंगे कैसे, पहले लिखेंगे कोण ए कोण ए ओ बी धन कोण बी ओ सी धन कोण सी ओ डी बराबर एक सौ अस्सी अंश। पुनः दोस्तों ए ओ बी का मान रखेंगे पैंसठ अंश प्लस एक्स अंश प्लस पैंतालीस अंश बराबर एक सौ अस्सी अंश। पैंसठ और पैंतालीस जुड़ जाएगा, ये आपका एक सौ दस अंश। फिर एक सौ दस प्लस एक्स बराबर एक सौ अस्सी अंश। पुनः दोस्तों एक सौ दस उधर जाएगा, आपका हो जाएगा माइनस, तो एक सौ अस्सी माइनस एक सौ दस आपका एक्स की वैल्यू आएगी सत्तर डिग्री। दोस्तों यह विधि तो लगाने की हो गई, अगर हम और दूसरी विधि से निकालना है हम क्या करेंगे दोस्तों, इन दोनों कोणों का योग एक सौ अस्सी में से घटा देंगे। तो दोस्तों पांच पांच दस और छह चार दस एक ग्यारह, इन दोनों का योग एक सौ अस्सी अंश आया है। जबकि हम जानते हैं किसी भी रैखिक युग्म पे बने कोणों का योग सदैव एक सौ अस्सी अंश होता है। अगर दो का हमें प्राप्त है, तीसरे का निकालना है तो एक सौ अस्सी माइनस एक सौ दस बराबर सत्तर डिग्री। इस प्रकार दोस्तों हम x की जो वैल्यू है वो निकाल लेते हैं सत्तर डिग्री। आगे दोस्तों इसमें आता है two x two x plus ten, two x minus ten, फिर यहाँ दे दिया केवल x, तो पूछेगा the value of x, मतलब x की वैल्यू निकालिए, अथवा किसी एक कोण की माप पूछ लेगा। दोस्तों हमें यह जानते रहना चाहिए कि रैखिक युग्म पे बने जो कोण होते हैं उनका योग सदैव एक सौ अस्सी अंश होता है। माने दिए गए कुल कोणों का योग रैखिक युग्म पे जो बने होते हैं कोण, उनका योग सदैव एक सौ अस्सी अंश होता है। आगे देखते हैं दोस्तों शीर्षाभिमुख कोण। दोस्तों शीर्षाभिमुख जो कोण होता है वह भी बहुत इजी होता है, उसको लगाने का सिंपल सा क्या करेंगे, जब कोई भी दो रेखाएं किसी एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं तो उससे जो कोण बनते हैं आमने सामने के वो सदैव बराबर होते हैं। जब किसी बिंदु पर कोई दो तिर्यक रेखाएं प्रतिच्छेद करती हैं तो उनका जो कोण बनता है वो आमने सामने के जो कोण होते हैं वो सदैव क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ऐसे कोणों को शीर्षाभिमुख कोण कहते हैं। ऐसे कोणों को शीर्षाभिमुख कोण कहते हैं। इसको लिख सकते हैं कोण दोस्तों, जैसे कोण ये हो गया माना ओ, तो कोण ए ओ डी लिखेंगे हम लोग, कोण ए ओ डी बराबर कोण बी ओ सी, कोण बी ओ सी। जबकि दूसरी कंडीशन क्या होगी दोस्तों, यहाँ कोण डी ओ सी, कोण डी ओ सी बराबर कोण ए ओ बी। दोस्तों हम देखा हम लोगों ने कि कोण ए ओ डी जितनी वैल्यू थी उतना ही आपका बी ओ सी का है। उसी प्रकार डी ओ सी और ए ओ सी बराबर है, माने जो आमने सामने के कोण होते हैं वह सदैव बराबर होते हैं। शीर्षाभिमुख में आमने सामने के जो कोण होते हैं वह सदैव बराबर होते हैं। तो दोस्तों हम लोगों ने देखा कि जो शीर्षाभिमुख के जो कोण होते हैं वो आमने सामने के बराबर होते हैं। चलिए दोस्तों इसमें कुछ क्वेश्चन लगा के देखते हैं कि कैसे शीर्षाभिमुख कोण को हम लोग सॉल्व करते हैं। <coughs> इसे दोस्तों माना कि यहां पे किसी कोण का माप दे दिया, मान लीजिए सत्तर अंश दे दिया। दोस्तों ये सत्तर अंश दे दिया, कोण ए ओ डी बराबर सत्तर अंश है और सभी कोणों का माप निकालना है आपको। दोस्तों हम जानते हैं जब ये सत्तर डिग्री है तो ये भी सत्तर डिग्री होगा, सत्तर सत्तर कर लिए ये भी हमारा आ गया सत्तर डिग्री। दोस्तों अब यह निकालना यह दोनों कोण, दोस्तों इसका एक लॉजिक और है, इन दोनों का योग कर दिया जाए, क्योंकि हमें जानते हैं शीर्षाभिमुख के सभी कोणों का योग, सभी कोणों का योग तीन सौ साठ अंश होता है। दोस्तों हम क्या करेंगे, सत्तर प्लस सत्तर एक सौ चालीस, तो तीन सौ साठ में से एक सौ चालीस निकाल देंगे। तीन सौ साठ, इसकी दोस्तों आप समझिए पहले पूरा कोण तीन सौ साठ है, यह सत्तर यह सत्तर हम लोगों ने निकाल दिया, तो क्या बचा आपका तीन सौ साठ डिग्री माइनस एक सौ चालीस डिग्री, तो बराबर क्या प्राप्त होगा आपको, अब आपको प्राप्त होगा यहां से जीरो दो एक, अब आप सॉरी दो सौ बीस डिग्री, अब आपको प्राप्त हुआ दो सौ बीस डिग्री। अब दोस्तों जो आमने सामने कोण होते हैं वह दोनों बराबर होते हैं, इसलिए दोस्तों हम कह सकते हैं अगर इसका बट्टा हम दो कर दिए हमें प्राप्त होगा एक सौ दस डिग्री, माने यह एक सौ दस डिग्री और यह आपका एक सौ दस डिग्री, दोनों कोण हमें प्राप्त हो जाएंगे एक सौ दस एक सौ दस। इसका दूसरा नियम क्या है, यह तो हो गया दोस्तों, यह पूरी लॉजिक से लगाया हमने, क्या किया सत्तर डिग्री हो गया सत्तर डिग्री हो गया, दोनों का योग करके तीन सौ साठ से घटा दिया, फिर जो आया उनको दो बराबर हिस्सों में बांट दिया, तो हमें एक सौ दस एक सौ दस प्राप्त हो गया। और दोस्तों इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था रैखिक युग्म विधि। दोस्तों उस विधि से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। उस विधि को सॉल्व करने क्या है, अगर ये सत्तर डिग्री है, देखिए दोस्तों ये है आपका, अगर इसके दाईं या बाईं तरफ जाए इसके कोण का जो योग होगा वो सदैव एक सौ अस्सी अंश होगा। जब ये सत्तर अंश है तो ये कितना होगा, तब ये आपका होगा एक सौ दस अंश, क्योंकि दोनों का योग एक सौ अस्सी होना चाहिए, तो एक सौ अस्सी में से हम सत्तर घटा देंगे, हमें प्राप्त हो जाएगा एक सौ दस डिग्री। दोस्तों इस प्रकार हमें पता हो गया इस कोण का मान एक सौ दस हो गया, इधर का भी जब ये एक सौ दस है तो ये भी एक सौ दस।
इधर से भी निकाल सकते थे। इस रैखिक युग्म में बने जो कोण होंगे उसका योग एक सौ अस्सी अंश होगा। यह सत्तर था तो एक सौ अस्सी में सत्तर गया, आपको एक सौ दस हो गया। इस प्रकार दोस्तों हम लोगों ने आज आसन्न कोण, रैखिक युग्म, शीर्षाभिमुख कोण, इन तीनों कोणों के बारे में पढ़ा। हम अगले वीडियो में आप सभी को इसके प्रश्न करा के बताएंगे कि इसमें प्रश्न कैसे आते हैं, इसको कैसे सॉल्व किए जाते हैं, इसकी क्या मेथड है, क्योंकि यहां से CTET में तो क्वेश्चन एक दो पूछे जाते हैं, मैं बताऊंगा कैसे पूछे जाते हैं, किंतु यूपी टेट में यहां से क्वेश्चन लगभग प्रतिवर्ष एक से दो पूछे गए हैं। दोस्तों मैं आपको यहां से एक क्वेश्चन देता हूं, आप लोग बताइएगा। कल हम लोगों ने पढ़ा था कोण के बारे में, दोस्तों आज उसका एक प्रश्न देते हैं। तीन और तीन सही एक बटा दो समकोणों का योग क्या होगा। दोस्तों हमने क्या कहा, तीन समकोण और तीन सही एक बटा दो समकोणों का योग क्या होगा। तीन समकोण और तीन सही एक बटा दो समकोणों का योग क्या होगा। एक क्वेश्चन दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन, तीन सही तीन सही तीन बटे चार ऋजु कोण का मान क्या होगा। तीन सही दोस्तों, तीन सही क्वेश्चन हम लिख दे रहे हैं, आपको देख लीजिएगा। तीन सही तीन सही तीन बटे चार सरल कोण अथवा ऋजु कोण का मान क्या होगा। दोस्तों इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, नहीं तो हम आपको इसका जवाब अगले वीडियो में बताएंगे। दोस्तों यह मेरा वीडियो कैसा लगा आप लोग को जरूर बताइएगा और मेरी वीडियो को लाइक करिएगा और प्रत्येक प्रशिक्षु तक हमारी वीडियो को पहुंचाइएगा। दोस्तों यह वीडियो मैंने आपके लिए बनाई थी, अब मैं जिसका प्रश्नोत्तर बनाऊंगा वो मैं आपको अगले वीडियो में या अगले सेशन में एक लेसन और पढ़ाने के बाद हो सकता है मैं आपको प्रश्नोत्तर कराऊं। दोस्तों आ, मैं आपके लिए लाइव क्लास चलाने के प्रयास में हूं। जो कोचिंग जो बच्चे कोचिंग संस्थान से दूर हैं अथवा जिनके लिए बेहतर कोचिंग उपलब्ध नहीं हो पा रही है, उनके लिए मैं जल्द ही आप सभी के लिए ऑनलाइन क्लासेस पूरी सब्जेक्ट का जल्द से जल्द प्रारंभ करूंगा। दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा आप लोग जरूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। जय हिंद, जय भारत।